हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज हम बात करेंगे uk Study visa के funds के बारे में। सभी बच्चों का डाउट रहता है कितने फंड शो करने हैं और कैसे करने हैं। मैं आपको सिंपल तरीके में बताता हूँ। फंड शो करने के जब दो तरीके होते हैं। एक तो जैसे आप सेविंग अकाउंट वगैरह में भी सेव कर सकते हो, जैसे एफडी होती है कईयों की, दूसरा होता है लोन लेटर। कई बच्चों के पास इतने funds नहीं होते, वो क्या करते हैं लोन लेटर लगा लेते हैं ना, लोन लेते कुछ तो पढ़ने के लिए लोन, स्टडी लोन लेते हैं, तो उनका लोन लेटर चल जाता है। लोन लेटर से ये होता है कि आपको इजीली अगर आपकी फ़ीस होती है डायरेक्ट आपके यूनिवर्सिटी में पे हो जाती है, आपको कोई रोल नहीं होता उसमें, जितनी स्टडी होगी उतना आपका लोन हो जाएगा। और इसके अलावा जब आप फंड शो करते हैं अपने सेविंग अकाउंट में या एफडी में कहीं भी, उसमें आपको क्या करना पड़ता है, जितनी आपने फ़ीस जमा कर रखी है, जितनी बची है फ़ीस, उतनी फ़ीस उस अकाउंट में होनी चाहिए। जैसे कि अगर आपकी पंद्रह हज़ार पाउंड फ़ीस है, जिसमें से आप जिसमें से आपने दो हज़ार भर रखी है, तो तेरह हज़ार पाउंड बची है, वो आपको शो करना पड़ेगा अकाउंट में। इसके साथ ही साथ आपको वहाँ के एक्सपेंसेस, जो भी खर्चे होंगे, जो अराउंड thirteen thousand thirty four London में जो जितने यूनिवर्सिटीज़ में आता है पर मंथ के हिसाब से, आपको नौ महीने तक का जोड़ लेना, नाइन मंथ का आपको जोड़ लेना कितना बनता है। याद रखना thirteen thousand thirteen four per month का खर्चा है वहाँ पर। आपको नौ मंथ के लिए आपको ये जोड़ लेना जितना अमाउंट बनेगा, और जितनी फ़ीस आपकी रिमेनिंग बच जाएगी फ़ीस जमा करने के बाद, दोनों जोड़ लेना, जितना भी आपका फंड, जितना अमाउंट बनता है उतना आपका फंड में शो करना पड़ेगा। और जो लंदन से दूर है, आउटर लंदन है, उन्हें one thousand twenty three pound per month के हिसाब से खर्चा जमा करना पड़ेगा, वो भी नौ मंथ के लिए। आप भी जोड़ सकते हो भाई कितना अमाउंट बन रहा है, और जितनी फ़ीस आपकी पेंडिंग है जमा करने वाली है फ़ीस भरने के बाद, साथ में वो जोड़ के आपको शो कर देना है। बस इतना सिंपल सा तरीका है। अगर आप फंड शो करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हो। अगर फंड से रिगार्डिंग आपको कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हो। Okay bye, thank you.